हेलो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मैं स्वागत करता हूं और सभी स्टूडेंट्स फटाफट से जुड़ जाएं। आप सभी विद्यार्थियों का तहे दिल से स्वागत है। चलिए, तो सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए हम पढ़ा रहे हैं, हाथ साथ के साथ group D all competitive exams के लिए हम तैयारी करवा रहा हूँ। आप सभी के लिए आप इसको यूज़ कर सकते हैं। स्पेशली फॉर group d के लिए सेट आपका चल ही रहा है, जैसे कि मैं इसका crack the math इसका नाम दिया है। बस आप प्रैक्टिस के तौर पर इसको लीजिए, ठीक है। साथ के साथ मैं अपने फाउंडेशन बैच में आपको हर एक कंप्लीट चीज़ करा रहा हूँ। Unacademy लर्नर ऐप पर आपको जाना है, गेट सब्सक्रिप्शन पर जाना है, चौबीस महीने का आपको कोर्स लेना है, Sahil ten as a code लगा देना है। अब जैसे ही Sahil ten as a code आप लगाओगे, अप्लाई कर देना, डिस्काउंट आपको मिल जाएगा। अप्लाई करते ही सारी चीज़ें आपके सब सामने होंगी। प्रोसीड टू पेपर आप चले जाना और पॉइंट्स को रिडीम कर लेना और अपना हो जाएगा। Sahil ten as a code लगाकर आपको जुड़ना है। साथ के साथ आपको कंप्लीट प्रिपरेशन हर एक एग्जाम की अगर करनी है तो भी आप Sahil ten as a code लगा सकते हैं। रात को आठ बजे डेली आपका मॉक टेस्ट चलता है। मॉक टेस्ट नंबर सिक्सटी टू हमारा चल रहा है एट पी एम पर, ठीक है, Unacademy पर, ठीक है। साथ के साथ pipe and cistern test number two जो कि आपका चल रहा है, pipe and cistern test number two साढ़े छः बजे Monday to Friday. Target the math for all government exam mathematics pipe and cistern आपका चल रहा है, बढ़िया तरीके से आप पढ़ रहे हैं। उसका टेस्ट साढ़े छः बजे होता है, मॉक टेस्ट होता है, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं चीज़ों को बिना किसी देरी के। आइए, तो बोला क्या जा रहा है कि किसी धनात्मक संख्या में से तीन घटाने पर अपने व्युत्क्रम का एक सौ अस्सी गुना हो जाता है। तो किसी धनात्मक संख्या आपके सामने है, उसमें से तीन घटाने पर वह संख्या अपने व्युत्क्रम का एक सौ अस्सी गुना हो जाता है। यहाँ पर हमने देखा कि x minus एक सौ अस्सी बटे x बराबर आपका कितना आ गया, तीन आ गया, ठीक है। अब यहाँ आप जब इसको देखोगे, सॉल्व करोगे, तो यहाँ सिंपली आपके सामने ऑप्शन का आप यूज कर सकते हैं, जिससे कि पंद्रह माइनस बारह आपके सामने तीन निकल कर आएगा। तो x की वैल्यू आप क्या लिख सकते हो, आप पंद्रह लिख सकते हो, जिससे कि आपका ये सॉल्व हो जाए, ठीक है। चलिए आगे हम देखते हैं पॉइंट चार का वर्गमूल। अब ये क्या होता है, पॉइंट चार के ऊपर बार, इसको हम फोर बाई नाइन कहेंगे और फोर बाई नाइन का अगर हम वर्गमूल निकाल देंगे तो ये दो बटे तीन हो जाएगा और दो बटे तीन का सही मतलब पॉइंट छः के ऊपर बार आ जाएगा और यही आपका लॉजिक भी है पॉइंट सिक्स के ऊपर बार। दो सौ अड़तीस मीटर लंबे पुल को पार करने के लिए एक ट्रेन तिरपन सेकंड का समय लेती है और वही ट्रेन साइन बोर्ड को पार करने में उन्नीस सेकंड लेती है, यानी कि उन्नीस सेकंड और तिरपन सेकंड, तिरपन सेकंड में उन्नीस सेकंड इंक्लूडेड हैं दो सौ अड़तीस मीटर को पार करने के लिए, क्योंकि उन्नीस सेकंड में उसकी खुद की लेंथ आ रही है। सही बात है ना। तो क्या हम ये कह सकते हैं सर, तिरपन में से अगर उन्नीस सेकंड में हटा दूं घटा दूंगा तो तेरह में से हो जाएंगे चार और ये हो जाएगा चौंतीस। ठीक है, तो यहाँ हम कह सकते हैं चौंतीस सेकंड में, चौंतीस सेकंड में 238 मीटर आप कवर कर रहे हैं, बिल्कुल। यहाँ हम देखते हैं सत्रह दूनी चौंतीस, सत्रह एकम सत्रह, सत्रह चौके अड़सठ, तो एक सेकंड में आप कितना कर रहे हैं, सात सेकंड, सॉरी सात मीटर। तो उन्नीस सेकंड में कितना करेंगे, उन्नीस सत्ते एक सौ तैंतीस, तो यही उसकी लेंथ आ जाएगी, वही उसकी लेंथ आपके सामने दिख रही है। ठीक है my dear student, चलिए वही आपको लेंथ उसकी दिख रही है। चलिए नेक्स्ट अगर हम चलते हैं, देखिएगा तीन अंकों का संख्या आपके सामने है सेवन एक्स सिक्स, उसको अगर ग्यारह से डिवाइड करोगे तो x का मान क्या है, तो यहाँ पर हम ये कह सकते हैं सात और छः तेरह, तेरह में से x आप घटाइए जिससे कि ग्यारह आ जाए, तो तेरह में से x आप घटाओगे तो दो आपको घटाना है, तो आपका जो x हो जाएगा वो दो हो जाएगा। ठीक है, चलिए तो ये क्वेश्चन आपके सामने है और इसका आंसर आपको देना है। कैसे दे पाएंगे जरा देखिएगा कि भाई टेन सिक्सटी माइनस थीटा है, आप जानते हैं कि यार ये आपको ये लॉजिक क्रिएट करना है कि सिक्सटी माइनस थीटा और थर्टी प्लस थीटा, अगर हम इनको जोड़ लेते हैं तो नब्बे आ रहा है ना, यस, यानी कि ये दोनों आपस में बराबर हैं इसका मतलब, क्योंकि टेन और कॉट बराबर होता है, जब नब्बे डिग्री हो तो जीरो आपका आंसर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखिए कैसे करने वाले हैं, आइएगा। एक छात्र को किसी परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 32% अंक चाहिए, परंतु वह 21% अंक प्राप्त करता है और वह गणना करता है और सोचता है तो 7% अंक और अधिक प्राप्त करता तो 11 अंकों से अनुत्तीर्ण होता। ऐसा बोला, 7% और अधिक अंक प्राप्त करता तो वह 11 अंकों से अनुत्तीर्ण होता, यानी कि मैं कह सकता हूं 28% उसके आए हैं लेकिन उसके 11 अंक कम रह गए और 11 अंक आ जाते तो वह पास हो जाता, यानी कि 4% बराबर आपका 11 आ गया।
तो आपको उत्तीर्ण अंक निकालने हैं तो अट्ठासी आ जाएंगे, बत्तीस परसेंट ही तो निकालने हैं। तो ये प्यारा सा प्रश्न था और इस तरह से आपको ये करना है। भाई सिंपल लॉजिक लेके चलिए ना आप लोग, आप 84 क्यों दे रहे हो बताओ मेरे को। भाई कुछ भी नहीं है, बोला जा रहा है कि उसको पास होने के लिए बत्तीस परसेंट अंक चाहिए, इक्कीस परसेंट अंक प्राप्त करता है। जब वह गणना करता है तो सोचता है कि सात परसेंट अंक और अधिक प्राप्त करता है, यानी कि वो गणना करता है तो यदि वह सात परसेंट अधिक और प्राप्त करता है, यानी कि अट्ठाईस परसेंट प्राप्त करता, तो वह ग्यारह अंकों से फेल होता, तो ग्यारह अंक और डाल दिए और पास परसेंटेज के बराबर कर दिया बत्तीस परसेंट के, तो चार परसेंट बराबर ये, बत्तीस परसेंट बराबर अट्ठासी। नेक्स्ट चलती है, चलिए x माइनस वाई बराबर कितना हो जाएगा जो आपके सामने दिख रहा है, ये क्या है भाई? I think minus plus का चक्कर है इसमें, एक बार आप देख लें। माइनस अठारह बराबर माइनस वन है और ये माइनस आएगा, है ना, ये ध्यान रखना, ये माइनस है, ठीक है। अब इसको आप कर लें सॉल्व, होप सो आपसे नहीं हुआ होगा, मुझे पता है। x माइनस वाई बराबर कितना हो गया सर, रूट अठारह माइनस का वन। x प्लस वाई बराबर कितना हो जाएगा बताओ, तीन रूट दो, ये भी तो रूट अठारह है, प्लस का वन। तो यहां मैं इन दोनों को गुणा कर दूं, क्योंकि जब आप इन दोनों को गुणा करोगे x minus y into x plus y तो बराबर कितना हो जाएगा, a square minus b square, सत्रह। तो सत्रह बारह into x y, x y अगर आप निकालना चाहते हो वो निकाल देंगे, बारह इंटू सत्रह। लेकिन इतना अंदाज लग गया कि आपका जो आंसर आएगा वो बड़ा आंसर आएगा, यानी कि आपका आंसर जो होने वाला है वो बड़ा आंसर होगा, इतना अंदाज तो लग गया है, ठीक है, अच्छी बात है, ये तो उससे क्लियर है। अब यहां से आप x निकालो, y निकालो, दोनों का गुणनफल भी निकालना है ना भाई, चलो वो भी निकाल लेते हैं। तो अगर मैं x निकालना चाहूं तो कैसे आएगा, इन दोनों को जोड़ दिया, बटे दो कर दिया, रूट अठारह, और y निकालना चाहूं तो कितना आ जाएगा, एक, क्योंकि वो घटकर चलेगा और वो जुड़कर चलेगा, बात बराबर है, ठीक है ना। हाँ, तो आंसर अपने पास आ रहे हैं रूट अठारह का गुणा, बस सॉल्व कर लेंगे तो नौ बाहर आ जाएगा तीन, तो बारह इंटू तीन इंटू सत्रह रूट दो, डी आंसर होगा।
नेक्स्ट, बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, करिए। देखिए, एक शहर की जनसंख्या प्रतिवर्ष सात प्रतिशत बढ़ती है, परंतु प्रतिवर्ष डेढ़ परसेंट प्रवास के कारण घट भी जाती है। तीन साल के अंत में कितनी प्रतिशत की वृद्धि होगी? अब ये क्वेश्चन एग्जैक्ट नहीं देगा आंसर आपको, ये बहुत लेंदी पड़ जाता है और नॉर्मल तरीके से ये नहीं हो पाता है। कहानी इतनी इत, इतनी कॉम्प्लिकेटेड हो जाती है कि स्टूडेंट कर ही नहीं पाएगा। तो सात परसेंट जनसंख्या क्या हो जाती है, इंक्रीज हो जाती है और डेढ़ परसेंट जनसंख्या घट जाती है, ठीक है। तो एक बार का अगर आप निकाल रहे हो तो सक्सेसिवली अगर आप सोच भी सोचते भी हो ना, तो सक्सेसिवली मैं एक बार सोचने पर मजबूर करता हूं। तो सात में से अगर डेढ़ चला गया तो ये हो जाएगा आपका पाँच पॉइंट पाँच माइनस, ठीक है, और सात into one point five upon hundred, तो पाँच पॉइंट पाँच पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच बटे सौ, यानी कि लगभग लगभग ये कितना आ रहा है, पाँच पॉइंट चालीस आ रहा है एक तरीके से, मैं अंदाज लगा रहा हूँ। यानी कि इतना तो निश्चित है कि इस तरह के अगर सक्सेसिव केस और लगेंगे तो पाँच पॉइंट चार के हिसाब से बहुत सारी चीज़ें आपके सामने और एक्सप्लोर होती चली जाएंगी। बिल्कुल होंगी सर, लेकिन तीन साल के अंत में पूछा गया है, यानी कि ये आपके सामने कुल मिलाकर आ रहा है कि सात एक साल के अंदर पाँच पॉइंट चार परसेंट की आपकी क्या रह जाती है, वृद्धि रह जाती है, जहां सात परसेंट हो रही थी। पाँच पॉइंट पाँच ले लीजिए या पाँच पॉइंट चार ले लीजिए, बात बराबर ही है, ठीक है। चलिए, तो इस हिसाब से देख रहे हो तो पंद्रह जाएगा, लेकिन पंद्रह नहीं होता क्योंकि सक्सेसिव में माइनस केस भी चलता है। तो लगभग आपका जो आंसर होने वाला है उसका कोई अंदाज हम यहाँ से नहीं लगा सकते। आप बिल्कुल भी ऐसा ना सोचे कि तीन से गुणा कर देंगे आंसर आ जाएगा, नहीं, पंद्रह पॉइंट आठ तो नहीं होगा, ये कंफर्म है कि भाई पंद्रह पॉइंट आठ तो नहीं होगा, क्योंकि ये ऐसे गुणा नहीं होता, क्योंकि ये सक्सेसिव केस है, है ना। हाँ, ये सक्सेसिव केस है और इतना डायरेक्टली नहीं होगा ये, तो इसलिए थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। और कई बार ऐसा भी इसको सॉल्व कर दिया जाता है कि सात में से अगर आपने डेढ़ को घटा दिया तो ये कितना निकल कर आया, फाइव पॉइंट फाइव, यानी कि ग्यारह बटे दो परसेंटेज, यानी कि ग्यारह बटे दो सौ, तो दो सौ से दो सौ ग्यारह, दो सौ से दो सौ ग्यारह, तो यानी कि बहुत लेंदी क्वेश्चन है।
बहुत ज़्यादा। हालांकि आंसर यहाँ से आ जाएगा इसका 200 से 211, तो सॉल्व करने पर बहुत लेंथी चला जाएगा, तो ये स्किप कर दीजिए इसको, है ना, क्योंकि ये बहुत कैलकुलेटिव है और कोई चारा भी नहीं है इसको करने का, है ना। नेक्स्ट आइए, लेंथी काफी है, गुणा गुणा मेरे को भी करना ही पड़ेगा, सक्सेसिव लग जाएगा इसमें, है ना, सक्सेसिव क्यों नहीं लगेगा भाई। चलिए क्या बोला जा रहा है देखिएगा, एसिड और पानी के 120 लीटर घोल में एसिड 75% है सर, ठीक है, मान लिया। एक व्यक्ति इस घोल में से 20 लीटर निकालता है और शेष घोल में 16.2 लीटर एसिड और 3.8 लीटर पानी मिलाता है, ठीक है, ये भी बात ठीक है सर। अंतिम घोल में पानी का प्रतिशत कितना है? तो जैसा कि हम बात करना चाहते हैं कि एसिड और वाटर है, अब उसमें 75% एसिड है सर, 75% होता है तीन बटे चार, यानी कि तीन अगर एसिड है तो एक आपका वाटर होगा, बिल्कुल ठीक है। एसिड और पानी के 120 लीटर के घोल में इतना एसिड है, ठीक है। अब ये एक व्यक्ति इस घोल में से 200 लीटर आपका क्या करता है, निकाल देता है, ठीक है गुरुजी, सॉरी 20 लीटर निकाल देता है, इस घोल में से निकाल देता है, और शेष घोल में 16.2 लीटर एसिड, ठीक है। तो 20 लीटर अगर निकालोगे आप तो 4 रेशो बराबर 20, 1 रेशो बराबर 5, यानी कि ये हो जाएगा, यहां से 15 निकलेगा और यहां से निकलेगा 5। अब क्या बोला जा रहा है और क्या करता है सर, और शेष घोल में 16.2 लीटर एसिड और 3.8 लीटर पानी मिलाता है सर। तो अंतिम घोल में क्या हो रहा है, अंतिम घोल में स्थिति देख लीजिए बस आप। तो 120 था ना, तो बस हम ये कह सकते हैं कि शुरुआत में कितना होगा, चार तिया बारह, तो तीस तिया नब्बे, और ये हो जाएगा तीस, नब्बे और तीस एक सौ बीस। तो नब्बे में से पंद्रह चले गए तो ये हो जाएंगे कितने, पिचहत्तर, और पिचहत्तर और सोलह पॉइंट दो, नाइन्टी वन पॉइंट टू, ठीक है। चलिए, तो तीस में से पांच गया तो पच्चीस प्लस तीन पॉइंट आठ, अट्ठाईस पॉइंट आठ।
ठीक है ना। अंतिम घोल में पानी का परसेंटेज पूछा गया है, तो यहाँ हम कह रहे हैं कि 28.8 आपका पानी है और टोटल किसका, 120 का, तो कितना परसेंटेज है, तो बारह दूनी चौबीस, बारह चौके अड़तालीस, चौबीस परसेंटेज। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, चलिए कैसे करेंगे देखिएगा। बारह पुरुष हैं और पांच महिलाएं हैं, एक काम को क्या करना है, दो दिनों में पूरा कर सकते हैं, जबकि चार पुरुष और तीन महिलाएं उसी काम को पांच दिन में पूरा कर सकते हैं। ठीक है, तो क्या हम बोल रहे हैं बारह दूनी चौबीस और पांच चौके बीस, तो चार एम बराबर दस और पंद्रह यानी कि पांच डब्ल्यू। तो एम और डब्ल्यू का जो रेशो आ रहा है वो आ रहा है पांच बटे चार। ठीक है, चलिए तो बोला जा रहा है क्या, टोटल वर्क अगर आप निकालोगे तो टोटल वर्क आपका हो जाएगा बारह पंजे साठ, पांच चौके बीस, अस्सी इंटू दो, तो आठ आदमी उस काम को कितनी देर में करेंगे, चालीस का भाग दे दो चार दिन में, दो दूनी चार, क्योंकि चालीस ही तो आएगा, पांच की एफिशिएंसी से आठ आदमी चालीस का डिवाइड हो जाएगा। नेक्स्ट करिए, एक वर्गाकार ग्लास के टुकड़े का कुल क्षेत्रफल इतना है जिसे एक मेज के शीर्ष पर रखा गया है। मेज के किनारे और कांच के टुकड़े के बीच की जो चौड़ाई है वो नौ सेंटीमीटर है, तो मेज की लंबाई ज्ञात करें सर। ठीक है सर, तो मेज की लंबाई अपन ज्ञात करते हैं, करिए मेज की लंबाई। तो कहानी को समझना पहले, क्योंकि आपके लिए बहुत क्लासिक क्वेश्चन बन रहा है और आपको ये बहुत मजा आएगा इसको करने में, ये मैं जरूर कह सकता हूँ। ठीक है, देखिए किस तरह से मजा आता है। मान लिया कि ये कोई मेज है, ठीक है, अब इस मेज के ऊपर क्या बोला जा रहा है, एक वर्गाकार गिलास के एक टुकड़े का कुल क्षेत्रफल एक एक हजार चौरासी है, यानी कि आपकी जो भुजा निकल कर आ जाएगी वो निकल कर आ जाएगी बत्तीस।
वर्गाकार टुकड़ा है भाई, तो वर्गाकार बना ही लेते हैं ना यार, वर्गाकार क्यों नहीं बनाया? अरे भाई ये जाएगा नहीं क्या तुम? चलो चलो, तो एक वर्गाकार टुकड़ा अपन को बनाना है, तो मैंने ये बना दिया इस तरह से। इसकी जो हमने साइड निकाल ली वो निकाल ली बत्तीस सेंटीमीटर। कितनी निकाल ली? बत्तीस सेंटीमीटर। ठीक है भाई, ठीक है सर। इसे एक मेज के शीर्ष पर रखा गया है, ऊपर रख दिया भाई। मेज के किनारों और कांच के टुकड़ों के बीच की चौड़ाई दे रखी है, तो मेज के किनारों और कांच के टुकड़ों के बीच की चौड़ाई नाइन सेंटीमीटर है, यानी कि वो बीचों बीच में रखा हुआ है कांच का टुकड़ा और वह नाइन सेंटीमीटर है सर। अब यार देखो अठारह तो ये घिर गया, नौ इधर से और नौ इधर से, तो आपको कुल मिलाकर मेज की लंबाई निकालनी है। गजब यार, तो हमने गड़बड़ कर दी क्या? हाँ हमने गड़बड़ कर दी। कुल मिलाकर ऐसा है कि ये कांच का टुकड़ा बाहर की तरफ है, यानी कि ये कांच का टुकड़ा है और ये आपकी मेज है भाई, ओके, और ये दोनों तरफ जा रहा है नौ नौ, तो कुल मिलाकर ये नौ और ये नौ ऐसा है। ये कांच के टुकड़े की है क्षेत्रफल, तो बत्तीस इसकी हो गई, तो बत्तीस प्लस अठारह पचास आंसर आ गया। ऑप्शन नंबर सी आंसर आएगा भाई। क्वेश्चन काफी इंटरेस्टिंग है, आपको बता रखा है। चलिए नेक्स्ट, वो कांच का टुकड़ा ही का ही था वो। चलिए ए प्लस बी बराबर आपका चार है, ए इंटू बी बराबर आपका माइनस का पांच है, तो A cube plus B cube क्या होगा? कहानी बिल्कुल नीट एंड क्लीन है कि आप ए प्लस बी का होल क्यूब लगाएं, वो हो जाएगा sir A cube plus B cube plus three A B into A plus B. अब जो भी वैल्यू है उसे पुट कर दें आप लोग। तो मैं ये कहना चाहता हूं ए प्लस बी का होल क्यूब चार चौक सोलह चौके चौसठ, A cube plus B cube plus three A B into A plus B, बारह पंजे साठ, तो चौंसठ प्लस साठ एक सौ चौबीस, सी आंसर होगा।
करिए। बोला क्या जा रहा है सर? ए और बी एक दूसरे के व्युत्क्रमानुपाती हैं, तो ए जो है वो बी का वो है। अब ए में 100% की वृद्धि होती है तो बी में कितने की कमी होगी? यानी कि कहने का मतलब व्युत्क्रमानुपाती है तो ये एक से दो हो रहा है तो वह दो से एक हो जाएगा, सिंपल। 50% की कमी कितनी हो रही है? 50% की कमी। अब एक बच्चे 100 ही दे रहे हैं आंसर, बताओ ऐसा क्यों कर रहे हो? लॉजिकल बात करो ना यार। जब वो दुगना हो रहा है तो वो दो से एक नहीं हो जाएगा क्या? व्युत्क्रमानुपाती है ना, रेशो बदल जाएगा। नेक्स्ट चलिए, के एक्स प्लस टू वाई बराबर दो, थ्री एक्स प्लस वाई बराबर एक, संपाती है तो संपाती है तो क्या होता है? A one upon A two बराबर B one upon B two बराबर C one upon C two. कोई भी दो बराबर कर दो, के की वैल्यू निकल कर आ जाएगी, छह निकल कर आ जाएगी, है ना भाई? क्लियर हो रहा है? चलिए नेक्स्ट, चलिए क्या बोला जा रहा है सर? कोई व्यक्ति 40 किलोमीटर प्रति घंटा से यात्रा करता है और वह समय पर अपने गंतव्य स्थान पर पहुंच जाएगा। आधी यात्रा दो बटे तीन समय में पूरी की, तो दो बटे तीन समय में, यानी कि मैं कह सकता हूं टोटल टाइम कितना है? टोटल टाइम आपने मान लिया तीन रेशो, तो टोटल टाइम अगर तीन है तो दूरी कितनी हो जाएगी? चालीस गुणा तीन एक सौ बीस। अब बोला क्या जा रहा है कि वह समय पर अपने पहुंच जाएगा, ठीक है। आधी यात्रा, आधी यात्रा यानी कि 120 का आधा 60, दो बटे तीन यानी कि दो से, ठीक है। अब बोला जा रहा है क्या, समय पर गंतव्य तक पहुंचने के लिए शेष यात्रा कितनी बची, 60। रफ्तार टाइम कितना बचा, एक घंटा ही तो बचा है, तो 60 की रफ्तार से चलना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर सी, तब जाके काम होगा। चलिए, X square A minus X square B plus A square B minus A square X plus B square X minus B square A, इस प्रकार गुणनखंड होंगे। क्या बोला जा रहा है सर? अब मैंने कहा सर एक्स स्क्वायर ए और एक्स स्क्वायर बी है, तो आप क्या करो सर, एक्स स्क्वायर ए को एक तरफ ले लो और उसके साथ साथ आप ले लो माइनस का बी स्क्वायर ए, काम आएगा, बिल्कुल आएगा, ठीक है। उसके साथ साथ अब अगर आप लेना चाहते हो तो ए स्क्वायर बी ले लो, ए स्क्वायर बी, और उसके साथ आप माइनस क्या कर दो, ए स्क्वायर एक्स, ठीक है। ये हो गया A square B square X ले लेते हैं यहाँ पे, ज्यादा बेटर है। बी स्क्वायर एक्स ले लिया और माइनस एक्स स्क्वायर बी, बात वही रह रही है ना, समझ रहे हो? इस हिसाब से सेट कर रहा हूँ, एक्स स्क्वायर और बी वेरिएबल ले रहा हूँ एक एक वाला, ये एक एक आ गया, यहाँ पर अपने सामने बी वाला आ गया, ठीक है। और आगे आ जाएगा ए स्क्वायर बी माइनस, अब क्या बचा हुआ है, A square B minus A square X, बाकी सारे हो गए ना। अब अब कोई और तो नहीं बच रहा, नहीं बच रहा सर। अब यहां से आप क्या कॉमन लोगे, कॉमन लेना शुरू करते हैं। यहां से अगर आपने ए कॉमन ले लिया तो A common minus A common ले लिया तो ये हो जाएगा सर बी माइनस का एक्स या बी माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, b square minus x square plus, और क्या ले लूं मैं कॉमन, एक्स बी, यहां से तो एक्स बी कॉमन लेती कितना हो जाएगा, एक्स बी लेती बी माइनस एक्स प्लस, यहां से मैं क्या कॉमन ले लूं भाई, यहां से ले लो सर आप ए स्क्वायर, तो ये हो गया b minus b minus x. अब यहां से देखो कॉम्बिनेशन देखो जरा, ये हो जाएगा माइनस का ए, ये b plus x into b minus x, x into b, b minus x, a square b minus x. अब देख लीजिए आप क्या चल रहा है। तो कुल मिलाकर आप b minus x को कॉमन ले लेंगे, तो b minus x को कॉमन लेते ही आपके सामने क्या आ गया, ये आ गया sir x b plus a square, जो भी है मैंने कॉमन ले लिया, minus a x minus a b. अब यहां से मैं कॉमन ले लूंगा, है ना, तो ये बनेगा a minus b, b minus x, a minus का b, b minus x, a minus का b, कहाँ है भाई, ये माइनस है ना, x माइनस का b बन जाएगा ना, x minus a, x minus b, x minus a और x माइनस बी, ठीक है, तो आंसर आएगा ए ऑप्शन। काफी अच्छा क्वेश्चन है और काफी इंटरेस्टिंग तरीके से आप इसको देख सकते हैं, ठीक है, इसको स्किप भी कर सकते थे आप, कॉमन लेना है बस, इसको उल्टा करना है क्योंकि माइनस कॉमन लेना पड़ेगा बाहर। अगला क्वेश्चन करेंगे, टाइम सब। मोहन और गोविंद ने चौवन सौ रुपये और बहत्तर सौ रुपये लगाकर व्यापार आरंभ किया। मोहन सक्रिय साझेदार होने के कारण कुल लाभ के 20% का भी अधिकारी है। तो मैं ये कहता हूं चौवन सौ और बहत्तर सौ, अठारह तिया चौवन और अठारह चौके बहत्तर, बीस परसेंट का अधिकारी है, यानी कि आपको पता है कि ट्वेंटी परसेंट तो मिलेगा ही मिलेगा। मिलेगा नहीं मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। वर्ष के अंत में अगर उतना लाभ हुआ तो मोहन को कितना मिला? आपसे स्पेशली मोहन का पूछा गया है और गोविंद का पूछा गया है। तो यहां मैं ये कह सकता हूं कि भैया देखो, पहले जो बात है वो कुल लाभ की है, कुल लाभ का बीस परसेंट तो अलग रख दो, ठीक है। कुल लाभ का बीस परसेंट यानी कि तैंतीस सौ पच्चीस का चार बटे पांच पहले तो बांट दो इस रेशो में, तो बांट देते हैं तो सात रेशो बराबर आपका ये आया। मैं सात से काटने लगा, सात चौके अट्ठाईस बचे पांच, सात सात उनचास, सात पंजे पैंतीस, पन्नाम पैंतालीस बचे कितने, दो पचम पच्चीस, एक सौ नब्बे और तीन सौ अस्सी, तो तीन सौ अस्सी आ रहा है सर। जो भी हिसाब किताब बना उस हिसाब से ये क्या आ रहा है, तीन सौ अस्सी आ रहा है एक रेशो की वैल्यू। तो इसका कितना हो जाएगा, तीन सौ अस्सी इंटू तीन, आठ तिया चौबीस, कैरी आया दो, तीन तिया नौ और दो ग्यारह सौ चालीस। अब ग्यारह सौ चालीस में एक बटे पांच हिस्सा तो एक्स्ट्रा मिल ही रहा है उसको, तैंतीस सौ पच्चीस का एक बटे पांच, बीस परसेंट, तो पांच छह की तीस, कैरी आया तीन, पांच छह की तीस, पचम पच्चीस, छह सौ पैंसठ रुपये और जोड़ दो, तो पांच जीरो सात एक, सत्रह सौ पांच आ रहा है क्या, गड़बड़ हो गई, अच्छा आठ आएगा, अठारह सौ पांच रुपया, तो अठारह सौ पांच रुपये उसको मिलेंगे भाई, है ना टोटल, क्योंकि वो बीस परसेंट एक्स्ट्रा भी तो मिल रहा है। चलिए चलिए भाई, अभाज्य गुणनखंडों की संख्या निकालनी है, तो ये हो जाएगा बीस, ये हो जाएगा तीन तेईस, ये हो जाएगा सर दो की घात चार दूनी आठ, और है ना ये एक और चार, तो पांच और आठ पांच तेरह और तीन सोलह और बीस छत्तीस आंसर होगा, थर्टी सिक्स। नेक्स्ट।
एक अध्यापक अपने विद्यार्थी को एक बराबर संख्या में पंक्तियों और स्तंभ में रखना चाहता है। यदि विद्यार्थी की कुल संख्या इतनी है तो बराबर पंक्तियां हैं और बराबर स्तंभ हैं, तो एक्स स्क्वायर बराबर बासठ सौ इकतालीस। तो बस अब आपको रूट लेना है। अब आप खुद जानते हैं कि या तो आपका एक होगा या नौ होगा। अब दिमाग यहां लगाना ये होता है कि ये बासठ कहां से आ रहा है सर, आठ और नौ के बीच में, सॉरी सात और आठ के बीच में, सात वाला आएगा तो या तो इकहत्तर होगा या सेवेंटी नाइन होगा, तो ये सेवेंटी नाइन होगा। क्यों सर, आपको कैसे पता? क्योंकि भाई चौसठ सौ के पास है तो सेवेंटी नाइन ही है। दिमाग लगाना पड़ता है बस, चौसठ सौ के पास है तो सेवेंटी नाइन ही है, क्योंकि एट्टी के पास आ जाएगा फिर, ऐसे होता है। अगला क्वेश्चन, दो संख्याओं का जो अनुपात दे रखा है या योग दे रखा है, योगफल 96 है, तो चार बराबर 96 कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। चौबीस चौके छियानवे, अंतर कितना आ रहा है अड़तालीस, फोर्टी एट, ये डिफरेंस है बी। ठीक है, चलिए तो अगले होमवर्क आप नोट कर सकते हैं। सत्रहवां होमवर्क नोट कर लीजिए, अठारहवां कर लीजिए, उन्नीसवां कर लीजिए और बीसवां, ये आपका होमवर्क है। पाइप एंड सिस्टम हमारा चल रहा है, इसे कंटिन्यू बेसिस पर आप करते रहिए और बेहतर से बेहतर बनाते जाइए। Pipe and cistern lecture number two आज मैंने पढ़ाया है, उसका टेस्ट शाम को होगा, आठ बजे मॉक टेस्ट चलता है, डेली दीजिए। पाइप एंड सिस्टम का जो टेस्ट है वो साढ़े छह बजे होने वाला है, लिंक कमेंट सेक्शन में और टेलीग्राम दोनों पर मिल जाएगी। साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है। साथ के साथ मैं आपको कंप्लीट प्रिपरेशन करा रहा हूं मेरे फाउंडेशन बैच में, Unacademy पर ये एसएससी कैटेगरी में चल रहा है। अभी तक नहीं जुड़े हो तो आज ही जुड़ो, क्योंकि मैं आपको बहुत ही बेहतर तरीके से पढ़ाने वाला हूं। हर सब्जेक्ट आपको इसके अंदर मिलेगी, test series, quizzes, PDF, doubt solving sessions, सब कुछ आपको मिलने वाले हैं। Sahil ten as a code लगाकर आपको जुड़ना है Unacademy पर मेरे साथ में, और प्रोसीड टू पे पर जाकर पेमेंट करके जुड़ जाइएगा। साहिल टेन लगाकर आप Unacademy पर ना केवल एसएससी कैटेगरी में या फिर किसी अन्य कैटेगरी में भी अगर आप जुड़ते हैं तो भी आपको डिस्काउंट मिलेगा। Ask a doubt feature, raise hand feature, साथ के साथ ऑफर जो चल रहे हैं सितंबर के वो सारे ऑफर आपको मिलेंगे एक्स्ट्रा मंथ्स वाले, और साहिल टेन कोड लगाकर आपको जुड़ना है। फिर प्रोसीड टू पे पर जाकर Sahil ten as a code लगाकर आपको जुड़ना है, और बस टेलीग्राम पर जाइएगा और यहां पर आपको पीडीएफ और लिंक दोनों मिल जाएगी। लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you so much, thank you for watching, और आराम से जुड़िएगा, ठीक है। तो साढ़े छः बजे टेस्ट में मिलते हैं, सारे ऑफर आपको साहिल टेन लगाकर मिल जाएंगे। टेस्ट जरूर लगाते रहिए और अपना ध्यान रखिए। Take care, all the very best.